Lord Krishna Naman my all sweet dear student, प्यारे विद्यार्थियों, हम बात कर रहे हैं different way of charging a body. कोई भी बॉडी कैसे चार्ज होती है इसके बारे में बात कर रहे हैं। आपको पता है कि किसी भी बॉडी के अंदर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या यदि समान होती है तो वह न्यूट्रल होता है। कैसा होता है? न्यूट्रल होता है। और यदि किसी भी तरीके से आप इलेक्ट्रॉन्स को या तो उस बॉडी से बाहर निकाल दें या उस बॉडी में इलेक्ट्रॉन डाल दें तो वह बॉडी चार्ज्ड हो जाती है। फ्रिक्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें दो ऑब्जेक्ट को आपस में एक दूसरे के पास लाकर घर्षण किया जाता है। और जब आप फ्रिक्शन करते हैं तो हो सकता है कि एक बॉडी के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो दूसरी बॉडी में चले जाएं। अब दूसरी बॉडी में इलेक्ट्रॉन्स की संख्या ज़्यादा हो जाएगी, तब उस पर चार्ज निगेटिव चार्ज आ जाएगा। इलेक्ट्रॉन्स का जो चार्ज होता है one point six into ten to power minus के नाइनटीन कूलम होता है। प्यारे विद्यार्थियों, when a body is rubbed with another body, both the body develop charge. तो दोनों ही बॉडी पे चार्ज होता है। चूँकि पहली बॉडी के इलेक्ट्रॉन दूसरे पे चले गए हैं तो यहाँ नंबर ऑफ प्रोटॉन की संख्या ज़्यादा हो जाएगी, तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। The process of charging two bodies by rubbing them against each other is called charging by friction. घर्षण के द्वारा, फ्रिक्शन मीन्स घर्षण, घर्षण के द्वारा जो चार्जिंग होता है उसमें एक बॉडी पर पॉजिटिव चार्ज आता है जबकि दूसरी बॉडी पर निगेटिव चार्ज आता है। This is a very common method of charging body. During charging by friction, one body produce positive charge while another produce negative charge, and, uh, this causes attraction between the two. प्यारे विद्यार्थियों, आपने सुना होगा कि पहले अंबर की ज्वेलरी बना करती थी बहुत पहले समय में, और लोग क्या करते थे, उस अंबर की ज्वेलरी को रेशम से फ्रिक्शन करते थे। बाद में उस ज्वेल, वह ज्वेलरी जो होती थी किसी न किसी फीदर्स को, पंख को, है ना, या हेयर्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती थी। थेल्स ने इसके बारे में कहा भी था। थेल्स एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने कहा था कि जो निर्जीव वस्तुएं हैं उनमें भी सोल होता है, आत्मा होती है, यानी कि निर्जीव वस्तुएं भी एक तरह से जीवित होती हैं। तो यहाँ आज के ज़माने में उनकी जो थ्योरी है, थ्योरी, वो पूरी तरह से गलत सिद्ध हो गई है। तो थेल्स का जो सिद्धांत है यहाँ पूरी तरह से गलत है, है ना, क्योंकि आज हमने ना आ, मतलब आपका ये जो चार्ज कैसे होता है, कोई भी बॉडी चार्ज कैसे होती है, उसके बारे में हमें पता हो गया है, है ना। चार्जिंग बाय कंडक्शन, कंडक्शन के द्वारा किस तरह से बॉडी चार्ज होती है। Charging by conduction involve the contact of the charge body with a neutral body. एक चार्ज बॉडी के कांटेक्ट में यदि एक न्यूट्रल बॉडी आ जाए तो क्या होगा? Suppose that a positively charge aluminium plate is touched by neutral metal sphere. एक एल्यूमिनियम की प्लेट जो कि चार्ज है उसके ही कांटेक्ट में आ जा एक न्यूट्रल मेटल स्फीयर आ जाए, यानी कि कोई एक दूसरी मेटल का एक स्फीयर हम पास में ले आए, तो the neutral metal sphere become charge at a result of the contact. तो यहाँ पर क्या होगा कि जो न्यूट्रल मेटल की जो स्फीयर है वो चार्ज हो जाएगी। क्यों चार्ज क्यों हो जाएगी? इसलिए चार्ज हो जाएगी कि यहाँ पे जो ऑलरेडी चार्ज बॉडी है उसके इलेक्ट्रॉन उस मेटल स्फीयर में मूव कर जाएँगे। The process of charging a neutral body by touching it with a charge body is called charging by conduction. यहाँ पर एक प्यारे विद्यार्थियों, the process of charging a neutral body, यहाँ पर जो न्यूट्रल बॉडी चार्ज हो रही है विद अ चार्ज बॉडी, एक चार्ज बॉडी से, is called charging by conduction. तो इसे कंडक्शन के द्वारा चार्ज कहना कहते हैं। एक ऐसा प्रोसेस जहाँ पर कोई भी चार्ज बॉडी किसी अनचार्ज बॉडी को चार्ज कर दे, है ना, तो इसे हम क्या कहते हैं? चार्जिंग बाय कंडक्शन। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, केवल इलेक्ट्रॉन ही मूव करते हैं, मूवेबल होते हैं, जबकि प्रोटॉन मूव नहीं करते। ध्यान रखना, किसी भी ऑब्जेक्ट से केवल इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण होगा और the flow of electron is called electric current. हम सबसे पहले बोले थे आपसे, यदि इलेक्ट्रॉन का फ्लो हो जाए तो वहाँ पर इलेक्ट्रिक करंट हम उसे कहते हैं। क्या कहते हैं? Electric current. मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अब हम बात करेंगे चार्जिंग बाय इंडक्शन। यह मेथड थोड़ा अलग है student. When a charge body is brought near another body, एक चार्ज बॉडी को दूसरी चार्ज बॉडी, मतलब एक बॉडी चार्ज बॉडी को दूसरी बॉडी के पास लाया जाता है, बट नॉट टच, यहाँ पर उसे हम टच नहीं करेंगे, ठीक है। और other body can be charge, बिना टच किए दूसरी बॉडी चार्ज हो जाएगी, है ना। यहाँ पर इंडक्शन प्रोसेस के द्वारा ऐसा हो पाएगा कि एक चार्ज बॉडी को जब हम दूसरी बॉडी के पास लाएँगे तो वो चार्ज हो जाएगी। This method of charging a body by bringing a charged body near it is called charging by induction. इसे हम इंडक्शन के द्वारा चार्जिंग कहेंगे। ये एक ऐसा मेथड है जिसमें चार्जिंग अ बॉडी, अगर कोई बॉडी मतलब चार्ज है, बाय ब्रिंगिंग पास लाई जाएगी अ चार्ज बॉडी, है ना, एक चार्ज बॉडी पास लाई जाएगी तो near the near it is called charging by induction. तो यह भी दूसरी बॉडी भी जो चार्ज हो जाएगी उसे हम चार्जिंग बाय इंडक्शन कहेंगे। On charging by induction the charge acquired by the neutral body is opposite to that of the body that induce it.
यहाँ पर जो इंडक्शन के द्वारा चार्जिंग होगा, द चार्ज एक्वायर, यहाँ पर जो चार्ज एक्वायर किया जाएगा बाय द न्यूट्रल body, यानी कि जो उदासीन body है उस वह जो चार्ज एक्वायर करेगी इज अपोजिट, वह अपोजिट होगा। यानी कि जो चार्ज body पर अगर पॉजिटिव चार्ज है तो इस पर निगेटिव आ जाएगा, यदि उस पर निगेटिव चार्ज है तो इस पर पॉजिटिव आ जाएगा, मतलब जस्ट अपोजिट चार्ज आएगा to that of the body that induce it, जो कि इसमें इंड्यूज कराई गई थी, इसके पास लाई गई थी। When you touch a charge, uh, once you touch a charge body, your body being a conductor passes the charge through it. एक बार आप इस body को टच करेंगे, चार्ज body को, your body being a conductor, तो तुम्हारी जो, जो body है वो है कंडक्टर की तरह पास द चार्ज, चार्ज को पास कर देगी, आगे जाने देगी। The charge flow through the body to the earth, और यहाँ पर जो चार्ज फ्लो है ये body से अर्थ के लिए जाएगा। आप सब अर्थिंग का तार लगाते हैं ना, तो ऐसे ही body से कहाँ के लिए जाएगा, अर्थ के लिए जाएगा। And the charge body get discharge, और जो चार्ज body थी अगर उसको आप अर्थिंग दे दिए तो वो डिस्चार्ज हो जाएगी। कैसी हो जाएगी, डिस्चार्ज हो जाएगी।